अज मूडवाद खराव है यार काहे? अज पिंकी स्कूल नहीं आई ना यार क्लास रूमें एक दब सुना सुना सा लग रहा है ठीक हाँ यार जिंगी भी आज स्कूल नहीं आई लगता है कि पिंकी के मम्मी ने उस अब आद पीटा था कल काहे? कल फोन पे पिंकी को मैंने फ्लाइंग कीज जो दिया था ना क्या बोर्रह भी यार लेकर उस के मम्मी को कैसे बता चला अरे फोन पे उसकी मम्मी जो थी मेरे भी सेम केस है यार लेकिन फोन उसके पापा ने उठा है था अज पढाई का विलकुल मन नहीं है, पता नहीं कोन कमभकत पढाने आएगा, देखतो कितना बजा ओ, जारा है अटलकाँ अवे अथ तो अंकेरा के बोर कर गया यार यार या «या सुनाय नहीं पर रहा क्या पर मार्मार पढ़ाय बढ़ाय तो कुछ करना नहीं, बस गुड मार्निंग ही बोलते रहो तुम लोग बैट सर जी एक बार पूछे नए इसके हाथों सुटे गय हो सुटे नहीं गये बेटा, सीडों पेसे गिर गये थे सबके सब कहता है तुम सबके सब किताबे निकालो और सुझाएगा सबके सब किताबे निकालो अरे साहिका यार यह तो सूगे अरे एक साल से देख रहे हैं इसको ना पढ़ाते हैं ना ही पढ़ा पाते हैं स्कूल में आते ही रोजी मेडम के पीछे पीछे गुमते रहते हैं कभी रोजी मेडम के लिए टिफिन ला रही कभी रोजी मेडम के लिए पानी ला रही मेडम तो इसको घास तक नहीं डालते हैं लेकिन ये माशाई उनके पीछे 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 दूम हिलाता फिरते हैं मैंने एक बार पूछा के सर जी 3 प्लस 3 कितना होते हैं माशाई ने बोला सेक्स साले को 6 तक बोलना नहीं आता और टीचर मन के खड़ा है दो दो बार रोजी मेडम के हस्बेंट से पीच चुका है लेकिन अभी भी इसकी अकल ठीगाने नहीं आई फिर भी उनके पीचे दुम हिलाता फिरता है जिगर्दे के साले को मारी डालू अरे कंड्रोल भाई कंड्रोल अरे रुकर को अभी जगा थे हैं इसको सर जी ओ सर जी सर जी प्रिंसिपल आए प्रिंसिपल का है का है प्रिंसिपल सरे जी पढ़ाओगे नहीं क्या घुईया पढ़ाएंगे आज हम पढ़ाएंगे ए तू बता भारत का बज़ाद हुआ था अबे यार ये कौन सी भारत के बत कर रहा है अरे शायद हमारे पढ़स वाले भारत अंकल की सरे जी जिस दिन उसकी बीबी मरे ते उसे दिन आजाद हुआता भारत वाह क्या जवाब है अब दूसरा सवाद तू बता मुगल सल्तनत के राजाओं को सुल्तान क्यूँ गा जाता था सर सुल्तान मुगलो को नहीं सलमान खान को कहते है हट अब तीसरा सवाल दूर बता सनी डे का मतलब क्या होता है सरजी एक बात पुछनी थी सरजी कौन सा सनी लियोनी कि तारेक पे तारेक तारेक पे तारेक बाल सनी क्या सवाल पुछा वा तुम लोग सरफ पढ़ाओ पढ़ाओ कहते रहते हो जब सवाल पुछा जाता है तो एक भी सवाल का जवाब नहीं आता है तुमको और उपर से ये बाल देखो बाल है कि काटे हुआ है अपने चाट देखो तुम ज्यादा फचर फचर मत करो बना यह बाल तुम में मुह में घुसर देगा और फिर चिलाते रहोगे हाँ हाँ करके सर जी बबाल हो गया बबाल हो गया अईसा कौन सा बबाल हो गया वे जो इतना उचलते हुए आ रहे हो अरे सर जी परस बले शर्माजी है ना उनके घर में बेटा पैदा हुआ है और उसका नम बबार रखाया अर तुम लग पढ़ाई करने आते हो या घोईया चिलने आते हो इस्कूल में सर जी आप पढ़ाने आते हो या सोने आते हो जा सब दिक्कत हो जाएगी तुम्हें सर जी आपको रोजी मेडम बुला रही कहाँ मजाक कर रहे थे कर दो कर दो कर दो